नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। तो दोस्तों रिसेंटली ही एक आर्टिकल छपा है eurasian times में, और eurasian times जैसा अक्सर करता है वैसा इसने फिर से किया है, और इन्होंने एक क्वेश्चन रेस किया है कि अगर राफेल इतना ही अच्छा है तो फिर इंटरनेशनल मार्केट में ये फेल क्यों हो गया, क्यों इसे फ्रांस के अलावा सिर्फ तीन ही कंट्रीज यूज़ करती हैं। और ऐसे ही बाकी बहुत सारे प्रोपोगंडा को इनके आर्टिकल्स में लिखा गया है। और इससे पहले भी इनका एक आर्टिकल आया था जिसमें कि इन्होंने रशियन सू 35 या फिर चाइनीज़ जे सिक्सटीन के सामने राफेल को एक इंफीरियर फाइटर जेट बताया था। तो उसके लिए भी मैंने रशियन सू 35 से वीडियो को एक जेन्युइन कंपैरिजन किया था राफेल के साथ, और आपको बताया था कि राफेल और सू 35 में कौन कहाँ स्टैंड करता है। वो भी वीडियो की लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगी। यहाँ मैं ये बात करने वाला हूँ कि इन्होंने जो राफेल की कैपेबिलिटीज़ पे सवाल उठाया है, पहले हम उसको देख लेंगे कि इन्होंने क्या-क्या क्वेश्चंस किए हैं, और फिर हम इनके सॉल्यूशंस या फिर इनके तोड़ पे बात करेंगे कि इन्होंने जो चीज़ें कही हैं वो किस हद तक सही हैं या किस हद तक ध्यान देने वाली हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो इन्होंने क्या-क्या क्वेश्चंस उठाए हैं वो मैं पहले आपको बता देता हूं। दोस्तों, इन्होंने राफेल की कैपेबिलिटीज़ पे सवाल उठाया है किसी भी यूएस फाइटर जेट के सामने। साथ ही इन्होंने अपने पिछले आर्टिकल का भी जिक्र किया है जिसमें इन्होंने रशियन और चाइनीज फाइटर से इसे कंपेयर किया था और कहीं ना कहीं उसके सामने भी राफेल को इन्होंने इंफीरियर फाइटर जेट बताया था। इसके अलावा इन्होंने राफेल की हाई कॉस्ट की बात की है कि राफेल बहुत ज़्यादा हाई कॉस्ट है इसकी। साथ ही इन्होंने फ्रांस को एक इनएफिशिएंट डिफेंस सेक्टर की तरह दिखाया है कि फ्रांस में जो डिफेंस सेक्टर है वो इनएफिशिएंट है, यानी कि वो कैपेबल नहीं है डिफेंस की हाई एंड की टेक्नोलॉजी को, चीज़ों को बनाने में। और इसके अलावा इनका थोड़ा प्रोपोगंडा अलग चीज़ों पे है कि राफेल के अलावा क्यों लोग दूसरे देशों के फाइटर जेट को खरीद रहे हैं और राफेल को सिर्फ फ्रांस के अलावा तीन ही कंट्रीज यूज करती हैं। तो ये सारे इनके प्रोपोगंडा हैं जो कि इन्होंने बताया है। तो हम इसमें दोस्तों वन बाय वन करके बात करेंगे कि इनका जो प्रोपोगंडा फैलाया गया है वो किस हद तक सही या गलत है और भारत ने राफेल को क्यों चुना है। क्योंकि आप सब जानते हैं कि आपके देश ने अगर राफेल को चुना है तो आपको पूरा भरोसा होना चाहिए उस पर। तो उसमें मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा कि क्यों भारत ने राफेल को चुना है और ये कहां तक बेटर है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं राफेल की कैपेबिलिटी की, जो इन्होंने बताया है यूएस, रशियन या चाइनीज एयरक्राफ्ट से लेके। तो इसमें मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं दोस्तों कि जो रशिया या चाइनीज फाइटर जेट से कंपैरिजन है वो मैंने पहले ही वीडियो बनाई है, तो वो लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो यहाँ इन्होंने जो स्पेशली कहा है कि यूएस, रशियन या चाइनीज फाइटर जेट से ये एयरक्राफ्ट बेटर नहीं है आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से, तो उसमें मैं आपको ये बता देता हूँ दोस्तों कि वैसे अगर देखा जाए तो मार्केट में बहुत सारे अच्छे एयरक्राफ्ट हैं। फिलहाल के तौर पे अगर आप सबसे अच्छे एयरक्राफ्ट की बात करोगे तो वो है एफ थर्टी फाइव, जो कि अमेरिका दूसरे कुछ कंट्रीज को ऑफर करता है, कुछ को नहीं करता है। तो अगर सबसे अच्छा एफ थर्टी फाइव है तो क्या हर country एफ थर्टी फाइव खरीद सकती है?
ऑब्वियसली नॉट. हर country के अलग अलग अपने बजट को लेके कुछ इश्यूज होते हैं, कुछ रिक्वायरमेंट को लेके इश्यूज होते हैं, कुछ ऑफर को लेके इश्यूज होते हैं कि अगर अमेरिका आपको ऑफर ही नहीं कर रहा है तो आप खरीदोगे कैसे। तो यहाँ पे बात ये आ जाती है कि हम इसे उसी यूएस फाइटर जेट से कंपेयर कर सकते हैं जो कि भारत खरीद सकता था, पर भारत ने उसे छोड़ के राफेल को चुना है। और अगर बात कर ली जाती है एमएमआरसीए डील की, तो जो फर्स्ट एमएमआरसीए की डील थी जिसमें राफेल को खरीदा गया, उसमें टोटल छह फाइटर जेट ऑफर किए गए थे। तो उसमें राफेल को क्यों चुना गया है, पहले हम इस पे डिस्कशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं एक एक करके छांटना शुरू करूँ कि किस फाइटर जेट को छांटते हुए राफेल को चुना गया है, तो उसमें अमेरिका के एफ सिक्सटीन को इसलिए छांट दिया गया था क्योंकि वैसे ये काफ़ी पुरानी टेक्नोलॉजी भी थी, साथ ही साथ जो मेन रीज़न था वो ये था कि ये एक सिंगल इंजन फाइटर जेट था, जबकि इंडिया एक डुअल इंजन फाइटर जेट ढूंढ रही थी। उसी तरह एफ ए एटीन था तो डुअल इंजन, लेकिन अगर आप एफ ए एटीन की स्पेसिफिकेशंस को राफेल से कंपेयर करते हो तो आप F A eighteen far inferior है राफेल के सामने। तो राफेल के सामने ये कहीं नहीं टिक रहा था एफ ए एटीन, इसलिए एफ ए एटीन को भी रिजेक्ट कर दिया गया। अब आते हैं तीसरे फाइटर जेट पे जो कि स्वीडन का था ग्रिपेन। तो ये भी एक सिंगल इंजन फाइटर जेट था और भारत को डुअल इंजन फाइटर जेट चाहिए था, इसलिए इसे भी रिजेक्ट कर दिया गया। अब आते हैं मिग थर्टी फाइव पे। MiG thirty five undoubtedly on paper काफ़ी अच्छा एयरक्राफ्ट दिखता है और ये एक रशियन फाइटर जेट है और इंडियन एयरफोर्स ने पूरी तरीके से डिसाइड कर लिया था कि हमें कोई रशियन फाइटर जेट नहीं खरीदना है। वो क्यों डिसाइड किया था? क्योंकि रशिया के फाइटर जेट्स में इंजन्स का इतना इशू होता है, इतना इशू होता है कि बस आप ये समझ लो कि भारत वैसे कहने को तो यूज़ करता है 260 से 272 के नंबर में सू थर्टी एम के आई को, लेकिन भारत इसके 930 इंजन्स को यूज़ करता है। तो आप समझ लो कि ट्रिपल से भी ज़्यादा, लगभग चार गुने ज़्यादा क्वांटिटीज़ में हमारे पास इंजन होते हैं ताकि हमारे सारे एयरक्राफ्ट ऑपरेशनल कंडीशन में हमेशा बने रहें। तो इस तरह के इंजन की टेक्नोलॉजी को यूज़ किया गया है रशियन एयरक्राफ्ट में। तो ये चीज़ पहले से ही क्लियर था एमएमआरसीए डील के तहत कि हम कोई भी रशियन फाइटर जेट नहीं खरीदने वाले हैं, लेकिन क्योंकि रशिया ने ऑफर किया था तो ऑफर से तो हम रशिया को बाहर नहीं कर सकते थे, लेकिन हमारी प्रायोरिटी यही थी कि हमें रशियन फाइटर जेट नहीं चाहिए, इसलिए मिग 35 रिजेक्ट हो गया था। अब यहाँ पे दो ही फाइटर जेट बचते हैं, यूरो फाइटर और राफेल। तो इन दोनों के बीच में राफेल को क्यों सेलेक्ट किया गया? अगर यहाँ पे हम क्वालिटी वाइज बात करते हैं तो यूरो फाइटर हो या राफेल, ये दोनों लगभग लगभग सिमिलर क्वालिटीज के थे, लेकिन उसके बावजूद राफेल को चुना गया। तो राफेल को यहाँ पे इसलिए चुना गया, जो बेसिकली दो रीज़न मैं समझ पाया हूँ, वो पहला ये कि राफेल कहीं ना कहीं सस्ता फाइटर जेट था यूरो फाइटर के कंपैरिजन में। यूरो फाइटर बहुत महंगा है राफेल के कंपैरिजन में। और दूसरा मेन रीज़न ये था कि यूरो फाइटर को चार देश मिलके बनाते थे और राफेल को सिर्फ फ्रांस अकेले बनाता था। तो यानी कि अगर हम यूरो फाइटर लेते हैं तो उसमें हमें चार देश यानी कि यूके, जर्मनी, इटली और स्पेन जो मिलके इसे बनाते हैं, हमें उन सब से हमेशा एक ठीक ठाक रिलेशन मेंटेन करके रखना पड़ता, ताकि इसकी जो इन्वेंट्री की सप्लाई है वो हमेशा बरकरार रहे। जबकि फ्रांस के साथ ऐसा कोई इशू नहीं था। फ्रांस के साथ सिर्फ हमें फ्रांस पे ही ध्यान रखना था और फ्रांस से हमारे पुराने डिफेंस रिलेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से मैच्योर हो चुके हैं और कभी कोई ऐसी दिक्कत भी नहीं आई है फ्रांस के साथ। तो फ्रांस ज़्यादा रिलायबल पार्टनर भी था और साथ ही साथ राफेल यूरो फाइटर की तुलना में एक सस्ता एयरक्राफ्ट भी था। तो इस दोनों ही रीज़न से भारत ने राफेल को चुना क्योंकि ये सारी रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहा था, हमारे बजट के हिसाब से सूटेबल था, साथ ही साथ फ्रांस से हमारे रिलेशंस अच्छे थे। तो सबसे पहली बात, अब यहाँ पे अगर आप कंपेयर करते हो दोस्तों कि आपने राफेल को छोड़ के एफ थर्टी फाइव क्यों नहीं खरीदा या एफ फिफ्टीन क्यों नहीं खरीदा या सू थर्टी फाइव नहीं खरीदा, तो ये एक नॉनसेंस लॉजिक है। क्योंकि जब भारत ने 2008-2010 में भारत इस चीज़ की टेस्टिंग कर रहा था कि कौन से एयरक्राफ्ट को खरीदना है, तो उस समय सिर्फ यही छह fighter jet M M R C A deal में थे। तो आप किसी और से इसको अगर कंपेयर करते हो तो ये आपकी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि जो फाइटर जेट्स आज आ रहे हैं या आज की कंडीशन में भारत को ऑफर किए जा रहे हैं वो फाइटर जेट उस समय कॉम्पिटिशन्स में थे ही नहीं। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो अमेरिका ने, जैसे कि सुनने में आया है, अमेरिका इस समय अपना एफ फिफ्टीन ई एक्स भी भारत को ऑफर करने को तैयार है। अब ये फाइटर जेट उस समय था ही नहीं राफेल की डील के वक्त, तो अगर ये फाइटर जेट उस समय डील में था ही नहीं और उससे हम इसे अभी कंपेयर करेंगे तो ये एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मैंने इस पॉइंट को क्लियर कर दिया होगा कि राफेल को उस समय क्यों चुना गया। बाकी दोस्तों अगर आप यूरो फाइटर और राफेल में कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो वो भी मैंने आज से लगभग एक साल पहले एक वीडियो बनाया था, उसकी लिंक भी आपको आई बटन में मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं राफेल के दूसरे कंट्रोवर्शियल चीज़ों को लेके जो कि इन्होंने बताया है। राफेल को इन्होंने कहा है कि ये काफ़ी ज़्यादा महंगा एयरक्राफ्ट है। साथ ही इन्होंने ये भी कहा है कि क्योंकि दूसरी कंट्रीज इस फाइटर जेट को नहीं खरीद रही हैं तो इस वजह से इसका प्रोडक्शन कम किया जाता है, और क्योंकि इसका प्रोडक्शन लो क्वांटिटी में किया जाता है इसलिए ये फाइटर जेट काफ़ी महंगा है। तो इसीलिए लोग इसको नहीं खरीदते हैं क्योंकि इसकी हाई कॉस्ट आ जाती है। तो ये देखो दोस्तों कितना ज़्यादा क्लैश करने वाला स्टेटमेंट है ये दोनों। एक और आप कह रहे हो कि लोग इसे इसलिए नहीं खरीद रहे हैं क्योंकि महंगा है, और दूसरी ओर आप ये कह रहे हो कि लोग इसे खरीद नहीं रहे हैं इसलिए ये महंगा है। मतलब ये तो बिल्कुल नॉनसेंस स्टेटमेंट है जिसमें कि कोई दम नहीं है। और साथ ही साथ इन बातों के अलावा फ्रांस को यह भी कहा गया कि फ्रांस की जो डिफेंस इंडस्ट्री है वो एक स्मॉल और इनएफिशिएंट डिफेंस इंडस्ट्री है। ये दोस्तों उस फ्रांस के बारे में इनएफिशिएंट डिफेंस सेक्टर बताया गया है उस फ्रांस को जिसने कि यूरो फाइटर प्रोग्राम से छोड़ के खुद का अकेले का फाइटर जेट बना लिया। आप सोचिए एक फाइटर जेट को बनाने के लिए यूके, जर्मनी, इटली, स्पेन इन चारों ने कोलैबोरेट किया, तब जाके इन लोगों ने एक फाइटर जेट प्रोग्राम बनाया जो कि यूरो फाइटर जेट बना। और फ्रांस भी यूरो फाइटर के प्रोग्राम में था, लेकिन फ्रांस खुद से अपने फैसले पे अलग हुआ और उसने अकेले के दम पे राफेल बना के खड़ा कर दिया। और आप ऐसी country को अगर आप ये कहते हो कि उनकी जो डिफेंस सेक्टर है वो इनएफिशिएंट है, ये भी कहना अपने आप में काफ़ी बेवकूफ़ी होगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये चीज़ काफ़ी हद तक समझ में आ गई होगी कि भारत ने अगर राफेल को खरीदा है तो ये भारत की ज़रूरत, भारत के बजट और इंटरनेशनल कम्युनिटी में हमें किस तरह की ज़रूरत है, हमें किस country से फाइटर जेट खरीदने की ज़रूरत है, किसको छोड़ने की ज़रूरत है, ये सब कुछ देख के राफेल को खरीदा गया है। और ये डिसीजंस दोस्तों हर कंट्रीज़ के लिए अलग हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर इनकी इस पॉइंट को हम उठाते हैं कि राफेल को फ्रांस के अलावा सिर्फ तीन ही country यूज़ करती है, जो कि है भारत, इजिप्ट और कतर, तो इसके अलावा कोई और country क्यों नहीं यूज़ करती? तो इसमें कई रीज़न हो सकते हैं। हो सकता है इसको खरीदने के फ्यूचर प्लान्स किसी country के हों, हो सकता है कि बहुत सारी कंट्रीज़, आपको पता है दोस्तों कि एक डिप्लोमेटिक प्रेशर में आके भी दूसरी कंट्रीज से सामान खरीदती हैं। तो आजकल आपको पता है कि अमेरिका का कितना वर्चस्व है बाकी देशों पे, तो अमेरिका एक तरीके से प्रेशराइज करके या दूसरे कंट्रीज अमेरिका को खुश करने के लिए भी बहुत बार अमेरिका के फाइटर जेट्स को खरीदते हैं। मेरे कहने का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि अमेरिका के फाइटर जेट्स अच्छे नहीं होते हैं। ऑब्वियसली अमेरिका जो भी फाइटर जेट अपने हिसाब से जिस क्लास में बनाता है वो फाइटर जेट उस क्लास में बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो जो परफॉर्मेंस दे रहे हैं उससे अच्छा कोई दे ही नहीं रहा है या फिर कोई और दे नहीं सकता। तो बहुत बार क्या होता है कि कंट्रीज अमेरिका को खुश करने के लिए भी उनका सिस्टम खरीद लेती हैं, चाहे वो फाइटर जेट हो या एयर डिफेंस सिस्टम। आपको अगर मैं एक इंसिडेंट बताऊं तो भारत को भी अमेरिका ने बहुत प्रेस किया था कि वो अमेरिका का थर्ड एयर डिफेंस सिस्टम ले लें, लेकिन भारत उनके प्रेशर में नहीं आया। भारत ने खरीदा एस फोर हंड्रेड और same with Rafale also. Rafale के भी केस में अमेरिका की ओर से काफ़ी लॉबिंग की गई, इवन रशिया की ओर से तो बहुत ज़्यादा लॉबिंग की गई कि रशियन फाइटर जेट भारत खरीदे, लेकिन भारत ने डिसाइड कर लिया था कि भारत को रशियन फाइटर जेट नहीं चाहिए, तो भारत ने उस समय नहीं खरीदा और भारत राफेल के साथ गया, क्योंकि भारत किसी देश के प्रेशर में आके अपने डिफेंस के डिसीजन को एटलीस्ट फिलहाल के टाइम पे तो नहीं ले रहा है। पहले हो सकता है बहुत सारे ऐसे डिसीजंस लिए गए हों, लेकिन एटलीस्ट अभी के टाइम पे आप देखो किसी country का कोई भी प्रेशर इंडिया के ऊपर नहीं काम आता है और इंडिया वही करता है जो उसके लिए सही लगता है। और हमारी एयरफोर्स ने क्योंकि राफेल को पसंद किया है और उन्होंने अपनी ज़रूरत के हिसाब से खरीदा है, तो हमें ये हमेशा समझना चाहिए कि राफेल अपनी क्लास का बेस्ट फाइटर जेट है और हमारे पायलट्स इसके थ्रू जो हमारे दुश्मन हैं उनको किसी भी सिचुएशन में पीछे ढकेलने में हमेशा कामयाब रहेंगे। तो बस अभी के लिए इतना ही दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं मनीष मिलता हूँ आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मुस्कुराते रहिए। नमस्कार, जय हिंद।